दोस्तों, अपने देश में जितनी भी डेथ, जितनी भी मौत होती है हर साल, उन्हीं मौतों में से कई सारी मौत ऐसी होती है जो कि Dowry Death में काउंट होती है। Dowry Death एक ऐसा सीरियस टॉपिक है अपने देश के कानून का, जिसमें अक्सर ऐसा देखा जाता है कुछ लोग जो लालची होते हैं दहेज के, वो औरतों पर, मतलब लड़कियों पर जो शादी करके जाती हैं उन पर अत्याचार करते हैं, क्रुएलिटी करते हैं, फिर चाहे वो मौखिक रूप से हो, चाहे वो किसी को फिजिकली असॉल्ट किया गया हो, मतलब मारपीट से हो या ताने कसना हो, दोनों ही आता है क्रुएलिटी के अंदर। दोस्तों, Dowry Death में जो भी डेथ होती है, जो मौत होती है, उनके केस कैसे चलते हैं, कितनी उनमें मिनिमम सजा होती है, कितनी मैक्सिमम सजा होती है, क्या बोलते हैं जजमेंट्स जो वक्त वक्त पर आते हैं, सुप्रीम कोर्ट तक वो केस पहुंचते हैं। अगर कोई भी ऐसी घटना आपके साथ भी घटित हुई है, आपके परिवार में, रिश्तेदारी में या फिर यार दोस्तों में कहीं पर भी अगर ऐसी कोई घटना हुई है, या फिर इल्जाम लगा हो उस पुरुष पर जो उसका हस्बैंड था, या फिर मौत हुई हो उस लेडी की जो शादी कर कर अभी रिसेंट में अपने घर गई थी, ऐसे मामलों में केस कैसे चलेगा, कैसे आप बेल लेंगे, या फिर जो एक्यूज है उसे सजा तक आप कैसे पहुंचाएंगे, उन सब चीजों के बारे में आज मैं बात करूंगा अपनी इस वीडियो में। ज्यादा कुछ जानने के लिए Dowry Death 304B के बारे में दोस्तों बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है फाइट फॉर ट्रू। मेरा नाम है virender verma। जैसा आप सभी जानते हैं, हम इसी तरह की लीगल अवेयरनेस की वीडियोस आपके लेकर आते हैं और आपको बनाते हैं कानूनी जानकार। दोस्तों, जीवन में कब किसके साथ क्या घटना घटित हो जाए या फिर क्या ऐसी प्रॉब्लम आपके जीवन में खड़ी हो जाएगी जिसके लिए आप तैयार ही नहीं हो, और अक्सर ऐसा होता भी है। मान लीजिए अभी रिसेंट में किसी की शादी हुई, एक दो साल ही गुजरे हैं अभी उनकी शादीशुदा जिंदगी को, और इतने में ही जो उसकी वाइफ है वो सुसाइड कर लेती है, मतलब कि मौत हो जाती है उसकी। अब वो सुसाइड थी या उन्होंने मारा था, ये दोनों अलग-अलग बातें हैं। अगर लड़के की बात करें तो वो एक्यूज बन गया और जिसकी मौत हुई वो डिसीज्ड बन गई। डिसीज्ड मतलब कि कानूनी वर्ड है, हम जो मौत हो जाती है जिस भी ऐसी किसी लड़की की जिस पर तीन सौ आरबी में जिसके अंदर अपराध पर मुकदमा चलता है, मतलब कि दहेज हत्या में जिस लेडी की डेथ हुई है उसको डिसीज बोलते हैं। अगर आप लॉ के स्टूडेंट हैं, नए वकील साहब हैं या फिर कानून की जानकारी ले रहे हैं, तो इसी शब्द से ही हम लोग बोलते हैं जब अपनी बेल रेडी करते हैं या हम जब कोई भी केस को रेडी करते हैं। दोस्तों, अगर आप आए हैं पहली बार हमारे चैनल पर, पहली बार देख रहे हैं हमारी इस वीडियो को, मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें, ताकि इसी तरह की जो हम प्रैक्टिकल जो वीडियोस लेकर आते हैं, कोर्ट में क्या चलता है प्रैक्टिकली बताते हैं, जो हमारे पर्सनल एक्सपीरियंसेस हैं उनको आपके साथ शेयर करते हैं, ये सब एक्सपीरियंसेस आप तक पहुंच सके और आप अपने आप को जानकार बना सके। अब दोस्तों तीन सौ चार बी, तीन सौ चार बी को कुछ इस तरह से आप समझिए। तीन सौ चार बी का मतलब दहेज हत्या।
दहेज हत्या मतलब Dowry death. किसी भी तरह से, किसी भी तरह से डॉरी मांगी गई, दहेज मांगा गया, क्रुएलिटी की गई और फिर जो मौत हुई उसको दहेज हत्या ही कहेंगे। मतलब कि इसमें कुछ चीजें, तीन बातें मेन होना बहुत जरूरी है, तीन चीजों का, तीन एलिमेंट्स का होना बहुत जरूरी है, तभी ये Dowry death बनेगा, वरना ये Dowry death नहीं बनता है। सबसे पहली बात, जो मौत हुई, जो लड़की की मृत्यु होती है, अब वो सुसाइड हुई या फिर किसी ने मारा, इन दोनों ही मामलों में सात साल के अंदर वो घटना होनी चाहिए। सात साल से ऊपर गई तो बात अलग है, पर सात साल के अंदर अंदर हुआ तो लड़के को तो जेल जाना ही होगा, उससे कोई बचा नहीं सकता। और साथ में ही अगर ऐसा कोई कंडक्ट था जिसमें कि उसकी मदर भी थी, फादर भी, उसकी सिस्टर, उसके ब्रदर, उन सब का भी नाम आता है। 304 बी में जब एफआईआर लॉन्च होती है, साथ में ही 498 ए भी लगता है, 34 भी लगाया जाता है, 302 पर भी लगाया जाता है। इन मामलों के अंदर 302 पर भी कार्रवाई चलती है। अब इस मामले में पहली बात तो सात साल से पहले होनी चाहिए वो मौत। दूसरी बात, क्रुएलिटी होनी चाहिए। क्रुएलिटी किस तरह की होनी चाहिए, फिर चाहे मौखिक हो या किसी को मारना हो, मारपीट करना हो किसी के साथ में, वो दोनों ही क्रुएलिटी की श्रेणी में आता है कि मारपीट आपने बहुत ज्यादा साथ में किसी की है, ऐसा कंडक्ट आप करते आ रहे हो, या फिर किसी को आप गलत अपशब्द इस्तेमाल करते हो, आप इस्तेमाल करते हो, आपकी सिस्टर इस्तेमाल करती है, लड़के की बात मैं कर रहा हूं, या उसकी मदर करे, उसके फादर करे, सभी उसी के अंदर आते हैं। तो जब पुलिस एफआईआर दर्ज करती है तो वहां चौंतीस का इस्तेमाल करती है। साथ में ही एक और चीज, तीसरी बात क्या आती है, तीसरा एलिमेंट यह है कि कंडक्ट कैसा था। मतलब कि शादी तो हो गई, लड़का और लड़की साथ में रह रहे हैं, अब उनका कंडक्ट कैसा है। अगर वो लड़का बार बार मारपीट करता है, साथ में परेशान करता है, गालियां देता है, बार बार लड़की अपने घर पर जाती है, रोती है, परेशान होती है, फिर भी घर वाले समझा बुझाकर भेज देते हैं। हमारे देश में ऐसा ही होता है। हमारे देश की, भारतवर्ष की जो संस्कृति है वो यही बोलती है कि भाई जो भी है लड़की का घर दूसरा बन जाता है जहां वो शादी करके जाती है। पर हाँ, कई बार गलती कर देते हैं परिवार वाले भी, जो उसका दर्द समझ नहीं पाते, वो क्या बोलना चाहती है उस बात को समझ नहीं पाते। पर यहीं पर दूसरी ओर अगर हम देखें, जो छोटे बच्चे होते हैं, मान लीजिए किसी लड़की ने सुसाइड कर ली या फिर उसको मार दिया गया उस शादी के पांच छह साल के बाद, तो उस वक्त जो बच्चे होते हैं उनको बहुत सफर करना होता है और उनको देखने वाला भी कोई नहीं होता। अल्टीमेटली उन बच्चों के लिए जिंदगी नर्क की तरह हो जाती है। ना ही तो ठीक से उनके नाना नानी उनकी देखभाल कर पाते हैं और ना ही दादा या दादी, कब तक वो करेंगे, उनकी भी एक अपनी एक एज होती है। पर ऐसे मामलों में जब किसी पर एफआईआर दर्ज होती है तो सीधा उसको जेल भेज दिया जाता है, जल्दी से जमानत नहीं मिलती है। यहीं पर साथ के साथ मैं आपको कुछ जजमेंट्स देना चाहूंगा। जो भी कोई लॉ के स्टूडेंट्स हैं, नए वकील साहब हैं, अभी प्रैक्टिस में आए हैं, तो इन जजमेंट्स को आप पढ़ेंगे, आप देखेंगे तो इस पूरे मामले को बहुत अच्छे से आप समझ पाएंगे। जैसे कि Parvati Devi versus state of Jharkhand, Bihar या झारखंड आप डालोगे तो वहां पर आपको जजमेंट मिल जाएगा। चार जजमेंट्स मैंने आपके लिए निकाले हैं। साथ में दूसरे जजमेंट की बात मैं करूंगा, Bansilal versus state of Haryana, ये आप एक जजमेंट पढ़ पाएंगे। साथ में हम थर्ड जजमेंट की बात करते हैं, G V Sidda Ramesh versus state of Karnataka. और एक चौथा जजमेंट भी मैं आपको देना चाहूंगा, Maya Devi and others versus state of Haryana. आप इन चारों जजमेंट्स को देखेंगे, 304 बी के बारे में डिटेल में बताया है कि कब कब 304 बी लगता है।
304 बी के लिए क्रुएलिटी होना जरूरी है, साथ में ही अननेचुरल डेथ होनी चाहिए। अननेचुरल डेथ है तो ही 304 बी में आएगा और तभी क्रुएलिटी के साथ साथ में ही यहां पर चार सौ अट्ठानवे ए लगाया जाएगा, 34 लगाई जाएगी और साथ में ही अगर मौत हो गई है लड़की की तो वहां 302 लगाया जाएगा। पर आप अगर लॉ के स्टूडेंट हो तो आप इसी को एविडेंस एक्ट के 113 ए के साथ इसको पढ़ोगे तो आपको और अच्छे से समझ आ पाएगा होता क्या है। इस मामले में दोस्तों होता क्या है, लड़की चाहे सुसाइड करे चाहे उसका मर्डर हो, किसी भी कंडीशन में डेथ हुई हो, डेथ जो होती है जहां पर 304 भी अप्लाई हो जाती है, वहां कैसे होता है, जलकर किसी की डेथ हो गई हो, साथ में किसी ने किसी भी तरह का जहर पी लिया हो, जहर खा लिया हो, या किसी भी तरह से कोई अंग भंग होकर कोई मरा है, कट कर कोई मरा है, या कोई भी ऐसा कोई एक नेचर में किसी की डेथ हुई है जो कि अननेचुरल थी, वहां पर 304 भी लग जाता है और साथ में 302 भी अप्लाई कर दिया जाता है। अब दोस्तों इसी में हम सजा की बात कर लेते हैं, कितनी सजा का प्रावधान है जो आईपीसी बोलता है। वो बोलता है कि कोई भी जो ऐसा कृत्य करेगा उसको कम से कम 7 साल की सजा दी जाएगी और साथ में ही वो इंप्रिजनमेंट ऑफ लाइफ तक जा सकता है, लाइफ इंप्रिजनमेंट तक ये सजा बढ़ाई जा सकती है। अब इसमें एक बात और समझने वाली दोस्तों आती है, Dowry death का मतलब क्या है। Dowry death मतलब कि किसी भी तरह से दहेज मांगा गया हो, शादी हो गई 2-3 साल के बाद में कोई दहेज की डिमांड करते हैं कि अपने घर से इतना पैसा लेकर आओ और आप अगर इतना पैसा लेकर नहीं आते हो तो आपको मारेंगे पीटेंगे या फिर जान से मारने की धमकी दी जाती है। ऐसे ही मामले में कोई बोलता है मुझे गाड़ी चाहिए, अगर ऐसी दहेज की साथ में दहेज के साथ में क्रुएलिटी की जाए कि अगर जो चीज मांगी है वो चीज नहीं मिली, मारा पीटा जाए और उसकी लड़की की मौत हो जाए, ये सब मामले Dowry death में आएंगे। 304 बी का जो केस है वो उस पर लग जाएगा। पर इसके अंदर जो शादी में दहेज दिया गया, गिफ्ट दिए गए, ये सारे डॉरी में नहीं आते, मतलब ये गिफ्ट्स हैं जो कि अपनी पसंद से या फिर अपनी मर्जी से दिए गए थे, ऐसे मामले इस चीज के अंदर नहीं आते हैं। पर दोस्तों मैं आपको जरूर बता दूं, अगर कोई भी आपका जानकार परिजन कोई भी अगर जेल में है 304 बी के मामले में Dowry death का केस उस पर लगा है तो जल्दी से बेल तो नहीं होगी, स्टेटमेंट तक ये केस जाता है। पर मैं आपको बता दूं, अगर आप बहुत अच्छे से अपने केस को प्रेजेंट करते हैं, बहुत अच्छे से समझा पाए अपने केस को जज साहब को आप, तो मेरा मानना है आपको बेल भी मिलेगी। और साथ में ही जब एविडेंस होता है, जो गवाह आता है, पहला जो गवाह मेन होता है, और ज्यादातर ऐसे केसों में देखा गया जाता है ज्यादातर उसकी मदर होती है लड़की की, या फादर होते हैं, या भाई होता है, या सिस्टर होती है। पहले जब वो गवाही पर आते हैं, आपके वकील साहब क्रॉस करते हैं और अगर क्रॉस में तोड़ पाए तो बहुत आसानी से आपकी बेल हो जाती है। कोई भी किसी भी तरह के सवाल आपके दिल में है Dowry death को लेकर, आप सवाल पूछिए अपना, हम उस पर रिप्लाई जरूर करेंगे, कोशिश करेंगे आपके हर तरह के डाउट्स को क्लियर करने की। दोस्तों अच्छा लगा आज का वीडियो, हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार में शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को कानूनी जानकार बना सके। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारी इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।